कि जो जैव प्रक्रम होता है, जैव प्रक्रम क्या है, यानी जीवन की प्रक्रिया क्या है। अगर ऐसी प्रक्रिया या ऐसा प्रक्रम जो बॉडी को मेंटेन करने का कार्य करे, उस प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे, यानी जीवों द्वारा ग्रहण कर भोज्य पदार्थों का पाचन करना और उसे पचाकर ऊर्जा का अवशोषण करना और शरीर का विकास करना ही क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है। कि भैया types of nutrition, there are two types of nutrition. जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में बात यह करने वाले हैं जैव प्रक्रम के बारे में, यानी कि लाइफ प्रोसेस के बारे में बात करने वाले हैं। इससे पहले हमने जो वीडियो बनाया वो हमने क्या पढ़ाया, बायोलॉजी के बारे में पढ़ाया, बायोलॉजी के इतिहास के बारे में समझे, बायोलॉजी का खोज कब हुआ और बायोलॉजी का खोज किसने किया, यानी कि हिस्ट्री ऑफ बायोलॉजी के बारे में पढ़े। ठीक है, तो आज जो हाई स्कूल का जो पहला लेसन है उस लेसन का नाम ही है जैव प्रक्रम, यानी कि लाइफ प्रोसेस है। तो पहला क्लास है, पहला लेसन है, उस चीज को हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो हमें यह समझना पड़ेगा कि जो जैव प्रक्रम होता है, जैव प्रक्रम क्या है, यानी जीवन की प्रक्रिया क्या है। अगर जो हमें जीवन को चलाना है, आगे बढ़ाना है, जीवन को व्यतीत करना है, तो हमें किन किन चीजों की आवश्यकता होती है, उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो जैव प्रक्रम का मतलब क्या होगा, ऐसी प्रक्रिया या ऐसा प्रक्रम जो बॉडी को मेंटेन करने का कार्य करे, उस प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे, जैव प्रक्रम बोलते हैं। ऐसी प्रक्रिया जो प्रक्रिया बॉडी को मेंटेन करने का कार्य करे, उस प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे, जैव प्रक्रम बोलते हैं। ठीक है, यानी कि अगर जो मैं जिंदगी को आगे बढ़ाना है, जीवन को आगे व्यतीत करना है, तो हमें क्या होता है, पोषण की आवश्यकता होती है, जिसे हम बोलते हैं इंग्लिश में Nutration बोलते हैं। ठीक है, पोषण की आवश्यकता होगी। और दूसरा क्या होगा, श्वसन की आवश्यकता होती है, यानी कि हम सांसों को लेते हैं और सांसों को छोड़ते हैं। ठीक है, क्या करेंगे, सांस को लेंगे और फिर उसके बाद में उसको क्या करेंगे, छोड़ेंगे, हमें श्वसन की आवश्यकता होती है। ठीक है, और जो तीसरा चीज होता है वो क्या होता है, परिवहन की आवश्यकता होती है, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन की आवश्यकता होगी। ठीक है, और चौथा चीज क्या होगा, उत्सर्जन, यानी कि एक्सक्रेशन। उत्सर्जन का मतलब ये हो गया कि शरीर से विषैले व अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने की क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, उत्सर्जन कहते हैं। ठीक है, तो हम सबके बारे में बात करेंगे, पोषण क्या होता है, श्वसन क्या होता है या उत्सर्जन क्या होता है, इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो अभी हम फिलहाल पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, पोषण पढ़ेंगे। पोषण है क्या, Nutration क्या है, हाँ, Nutration के कितने प्रकार होते हैं, इन सभी चीजों के बारे में बात करेंगे। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो पोषण होता है इसे हमने क्या लिखा है, Nutration. इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसे, Nutration बोलते हैं, और हिंदी में क्या बोलेंगे, पोषण बोलते हैं। ठीक है, देखिए, जीवों द्वारा ग्रहण कर भोज्य पदार्थों का पाचन करना। अगर जो कोई पोषण के बारे में पूछ रहा है तो हमें क्या बताना है कि जीवों द्वारा ग्रहण कर भोज्य पदार्थों का पाचन करना और उस पचे हुए भोजन से क्या करना, ऊर्जा का अवशोषण करना। हाँ, उससे क्या करना, ऊर्जा का अवशोषण करना और उस शरीर का क्या करना, विकास करना। हाँ, यानी कि शरीर में वृद्धि करना, शरीर का विकास करना ही क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है। ठीक है, अगर जो आसान भाषा में हम पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे कि खाद्य पदार्थों का पाचन करना और उसे पचाकर, उसे पचाकर ऊर्जा लेना। हाँ, क्या करना, ऊर्जा लेना और शरीर की वृद्धि यानी कि विकास करना, इसी क्रिया को हम क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं। ठीक है, यानी जीवों द्वारा ग्रहण कर भोज्य पदार्थों का पाचन करना और उससे पचाकर ऊर्जा का अवशोषण करना और शरीर का विकास करना ही क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है। आसान भाषा में हमने क्या बताया कि खाद्य पदार्थों का पाचन करना और उससे पचाकर ऊर्जा लेना और उस ऊर्जा से क्या करना, शरीर का विकास करना, शरीर की वृद्धि करना, इसी क्रिया को हम क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं। ठीक है, तो समझ में आया है, नहीं समझ में आया, कोई दिक्कत? अगर जो दिक्कत है तो बताओ, फिर से देखते हैं, नहीं दिक्कत है तो आगे बढ़े। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ, आगे बढ़ रहे हैं। दूसरा चीज जो सवाल उठता है, सवाल ये उठता है कि भैया types of nutration, nutration यानी कि पोषण कितने प्रकार के होते हैं। हाँ, types of nutration. तो देखिए जो nutration होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं। कितना, there are two types of nutrition, यानी कि जो nutration होते हैं कितना, दो प्रकार के होते हैं। एक होता है क्या, आइटोट्रॉफिक nutration, यानी कि जिसे हम बोलते हैं स्वपोषण, ठीक है, और दूसरा क्या होता है, परपोषण होता है। यानी एक होगा स्वपोषण और दूसरा क्या होता है, परपोषण। हाँ, यहां पर हमने आसान भाषा में थोड़ा लिख दिया, इससे अगर जो ये आपको टफ लगे तो इधर देखते रहिए। ठीक है, यानी पोषण हमने क्या समझा, पोषण को पढ़ा, खाद्य पदार्थों का पाचन करना और उससे पचाकर क्या करना, ऊर्जा लेना। हाँ, तो इसी प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, पोषण कहते हैं। ठीक है, तो इस चीज को हम पढ़ें, जो पोषण होते हैं कितना, दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्वपोषण और दूसरा होता है परपोषण। स्वपोषण और परपोषण। अब सवाल ये उठता है कि भैया ये बताइए स्वपोषण का होता है और परपोषण का होता है। ठीक है, स्वपोषण क्या होता है और परपोषण क्या होता है। तो देखिए स्वपोषण में हमने क्या लिखा है, स्वपोषण का मतलब यह हो गया ऐसा जैव प्रक्रम जो अपना भोजन खुद बनाए, अपना भोजन खुद बनाए और अपने शरीर की वृद्धि के लिए खुद ही क्या हो, रिस्पॉन्सिबल हो, उसे हम क्या बोलते हैं, स्वपोषण बोलते हैं। ठीक है, यानी कि इसमें क्या आते हैं, पेड़ पौधे आते हैं। इसमें क्या आएंगे, पेड़ पौधे आएंगे। और परपोषण का मतलब यह हो गया कि ऐसा जैव प्रक्रम जो दूसरे पर निर्भर होकर अपना भोजन बनाए, जो दूसरे पर निर्भर होकर अपना भोजन बनाए, उसे हम क्या बोलते हैं, परपोषण बोलते हैं। उसे हम परपोषण बोलते हैं। जैसे क्या है, आदमी है, इसमें क्या है एग्जाम्पल में, आदमी है। अब सवाल उठता है, सवाल क्या उठता है, उठता यह है कि types of परपोषण, यानी कि परपोषण कितने प्रकार के होते हैं? तो जो परपोषण होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है प्राणी संभोजी, दूसरा होता है मृतोपरजीवी और तीसरा होता है परजीवी। हाँ, यानी कि एक होगा प्राणी संभोजी और दूसरा क्या होगा मृतोपरजीवी और तीसरा क्या होगा परजीवी होगा। हाँ, यानी कि अब हमें तीनों को समझना पड़ेगा, यानी प्राणी को भी समझना है और परजीवी को भी समझता समझना है और फिर मृतों को भी समझना है। ठीक है, तो चलते हैं। देखिए प्राणी संभोजी में लिखे हैं ऐसा जैव प्रक्रम जो जैव प्रक्रम हाँ अपना भोजन ठोस रूप में ग्रहण कर, यानी कि ठोस रूप में ग्रहण कर और उसका भक्षण करने का कार्य करे। भक्षण का मतलब क्या है? चीरने फाड़ने का कार्य करे, छोटा छोटा करने का कार्य करे। हाँ, यानी कि उसका भक्षण करने का कार्य करे, उसे हम क्या बोलेंगे? प्राणी संभोजी पोषण बोलते हैं। ठीक है, जैसे क्या है इसमें मेढक है, मनुष्य है, हम ही लोग क्या काम करते हैं, रोटी को लेते हैं, रोटी हार्ड पार्टिकल है, उसको पकड़ते हैं और पकड़ने के बाद छोटा छोटा करने का काम करते हैं। ठीक है, ये चीज हो गया। दूसरा है मृतोपरजीवी पोषण। हाँ, इसमें लिखे हैं मरे हुए जीवों तथा उत्सर्जी पदार्थों पर निर्भर हो, यानी कि ऐसा जैव प्रक्रम जो जैव प्रक्रम मरे हुए उत्सर्जी पदार्थों पर क्या हो, निर्भर हो, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे मृतोपरजीवी पोषण बोलते हैं। ठीक है, जैसे क्या है, कवक है, गिद्ध है। आप गिद्ध देखे होंगे, जब कोई जानवर मर जाता है तो उसको क्या काम करते हैं, उसको खाने का काम करता है, गिद्ध उसको खाने का काम करता है। ठीक है, और जो तीसरा है वो तीसरा क्या है, परजीवी पोषण है। परजीवी पोषण है। इसमें लिखे हैं जीवित जीवों की शरीर पर निर्भर होना, यानी कि ऐसा जैव प्रक्रम जो जैव प्रक्रम जीवित जीवों के क्या हो, शरीर पर निर्भर हो, यानी कि जो जीवित यानी कि जो जिंदा जीव है उस पर क्या हो, निर्भर हो, उसे हम क्या बोलेंगे, हाँ परजीवी पोषण बोलते हैं। ठीक है, जैसे क्या है, जोंक है, आप तालाब में गए होंगे, अब जब आप गए होंगे तो क्या है, जीवित है, मरे तो नहीं है ना, आप जीवित हैं और आपके ऊपर क्या होता है, जोंक चला जाता है, हाँ जोंक पकड़ लेता है। ठीक है, या शेर है, ये क्या काम करता है, शेर भी क्या काम करता है कि अगर जो आप शेर के सामने चले गए तो आपको भी मारकर खा लेगा। ठीक है, तो ये सब क्या है, जीवित जीवों पर निर्भर है। ठीक है, तो जो पोषण होते हैं, पोषण आपको समझ में आया। हाँ, फिर उसके बाद में परपोष स्वपोषण क्या होता है, परपोषण क्या होता है, इसमें प्राणी संभोजी क्या होता है और मृतोपरजीवी क्या होता है और परजीवी क्या होता है, ये चीज आपको समझ में आया। ठीक है, तो देखिए जो एसआरसी है ना, Shah Research Centre, इससे जुड़ने के तीन फायदे हैं। इससे जुड़ने से तीन फायदे हैं। पहला फायदा ये है कि आपको फ्री में नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा। दूसरा फायदा ये है कि आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो मिलेगा और तीसरा फायदा ये है कि आसान भाषा में पढ़ाया जाएगा। हाँ, इससे पहले वाला अगर जो आपको वीडियो देखना तो हिस्ट्री ऑफ बायोलॉजी के ऊपर है, हाँ बायोलॉजी के इतिहास के बारे में हमने बनाया है। ठीक है, और इसके बाद वाला जो वीडियो होगा वो किसके ऊपर होगा, प्रकाश संश्लेषण के ऊपर होगा। ठीक है।